अगर आपको आने वाले कुछ दिनों में या फिर इस महीने एक नई कार लेनी है तो आप लोगों के लिए काफी बड़ी गुड नियूज है बहुत सरी कार कंपणिया इंडिया में ऐसी है जो कि अपने कारों के उपर धाही राक रुपे तक का डिसकांट ओफर दे रही है तो इसे डिसकांट ओफर के तरह आपको कैश डिसकांट का ओफर मिल जाएगा यानि इंस्टेंट कैश बैक आपको मिल जाएगा इसके अलाव आपको एक्स्चेंज बोनस का ओफर मिलेगा और कुछ कारों के उपर कॉर्परेट डिसकांट ओफर भी दिया जा रहा है तो चलिए उसे डिलर्शिप याड़ पर बहुत ज़्यादा स्टॉक अवेलेबल है इस चीज के लिए आपको डिलर के साथ बात करने पड़ेगी तब ही जाकर आपके बहुत सरे पैसे बचने वाले हैं स्कुडा की स्लाविया और फोक्सोगन की वर्टस दोनों ही प्रीमियम सेगमेंट की सीडान कारे दोनों ही कारों को फिलाल के लिए ठीक ठाक रिस्पंस मिल रहा है अगर मैं कीमत की बात करो तो स्लाविया की कीमत स्टार्ट होती है 11,29,000 रुपीज से और इसका टॉप मॉडल 18,40,000 रुपीज तक चाला जाता है ये एक शरूम प्राइज में आपको बताईए वही वर्टस की कीमत 11,32,000 रुपीज से शुरू होती है और वर्टस का टॉप मॉडल 18,42,000 रुपीज तक चाला जाता है तो ये प्राइजेस थे वर्टस और स्लाविया के लेकिन सकेंड नंबर पर रेनॉल की ट्राइबर और काईगर आई है इन दोनों में से एक कार को अगर आपको पर्चेस करना है तो यहाँ पर आपके 62,000 रुपीज बचने वाले हैं एडिशनली कुछ डीलर्शिप यार्ट पर आपको अक्सेसरीस भी मिल सकती है लेकिन इस चीज़ का फाइदा उठाने के लिए आपको डीलर के साथ बात करने पड़ेगी हाला कि पिछले कुछ दिनों से रेनोल काईगर और ट्राइबर का सेल थोड़ा सा कम हुआ है उसकेस में कुछ डीलर्शिप थोड़ा सा ज्यादा डिसकांट आफर दे सकते हैं इन दोनों ही कारों के उपर आपको कैश डिसकांट का ओफर मिलेगा और आपको एक्सचेंज बोनस का ओफर भी मिल जाएगा रेनोल ट्राइबर की कीमत स्टार्ट होती है 6,33,000 रुपीज से और इसका टॉप मोडल 8,98,000 रुपीज तक चला जाता है वही रेनोल काईगर की कीमत 6,00,000 रुपीज से शुरू होती है बेस मोडल की एक्सचेंज रुपीज और इसका टॉप मोडल 11,23,000 रुपीज तक चला जाता है तो यह पर इन दोनों ही कारों के प्राइज आपके सामने हैं थार्ड नंबर पर महिंद्रा की एक्सेवी 3 डबल है इसके अलग-अलग मोडल के उपर अलग-अलग डिसकांट आफर चल रहे है लेकिन इसके W8 आप्शनल मोडल के उपर आपको सबसुजदा डिसकांट आफर मिल जाएगा यानि आपको 70,000 रुपीज तक का बेनेफिट मिल जाएगा और इसे 70,000 रुपीज के बेनेफिट के अंदर आपको कैश डिसकांट का आफर मिलने वाला है एक्सजेंज बोनस का आफर भी आपको मिलेगा और यहाँ पर महिंद्रा कमपनी इस वेरियन के साथ कॉर्परेट बेनेफिट भी दे रही है तो यहाँ पर आपको लगबग 70,000 रुपीज तक का बेनेफिट मिल जाएगा वेरियन के साथ आपको थोड़े से कम बेनेफिट मिल जाएगे इस वेरियन की कीमत स्टार्ट हो दी है 12,38,000 रुपीज से यह मैंने एक्स्वरिम प्राइस बताई है फोर्थ नंबर पर हुंडा सीटी का फिप्ट जनरेशन और डव्य आर भी है इनों दोनों में से एक कारो को अगर आपको पर्चेस करना है तो आपके 70,000 रुपे बचने वाले है तो यहाँ पर इन दोनों ही कारो के ओपर 70,000 रुपीज तक का तगड़ा बेनेफिट चल रहा है और आज के डेट में भी हुंडा सीटी का 4th generation model इंडियन माकेट में बिक रहा है शायद उसके उपर भी कुछ डिलर्शिप आपको discount offer दे दे हाला कि कुछ डिलर्शिप offer दे दे है customer को attract करने के लिए लेकिन कुछ डिलर्शिप ऐसे भी होते है जो कि ये सभी offers नहीं देते अपने client को अपने customer को और ये जो offers का पैसे रहता है वो सभी dealer के जेब में चला जाता है तो उस case में आपको dealer के साथ बात करने पड़ीगी चाहे वो टाटा का dealership हो चाहे वो महिंद्रा को चाहे वो किसी भी car company का हो तो ये सभी discount offer company के तरफ से दिये जा रहा है additionally dealer अपने end से और बेज़धा discount offer आपको दे सकता है अगर उसके stock ad में बहुत ज़धा stock available है अगर उसको stock clear करना है तो वो आपको और बेज़धा discount offer दे सकता है ताकि उसका sale ज़्यादा से ज़्यादा हो सके है यहाँ पर Honda City की कीमत स्टार्ट होती है 11,87,000 रुपीज से और टॉप मोडल 15,62,000 रुपीज तक चला जाता है और WRV की कीमत 9,11,000 रुपीज से शुरू होती है बेस मोडल की extra price और टॉप मोडल की कीमत 12,31,000 रुपीज तक चली जाती है तो यहाँ पर Honda City के 5th generation की कीमत और WRV की कीमत आपके सामने है और इन दोनों ही कारों के उपर आपको 70,000 रुपे तक benefit मिल जाएगा 5th नमबर पर निसान की Magnet आई है अलाकि पिछले में निसान Magnet के सेल काफिज ज़दा नीचे आ जुका है तो इसकार के उपर कमपणी के दरफ से 82,000 रुपीज तक का discount offer दिया जा रहा है यानी 80,000 के उपर आपके पैसे बचने वाले है और डीलर अपने एन से इसकार के उपर आपको और भी ज़दा discount offer दे सकता है यानी निसान Magnet के उपर आपके एक लाग रुपई के उपर पैसे बच सकते है या फिर आपको additionally accessories भी मिल सकती है डीलर की एन से तक कि आपके accessories के पैसे भी बच सकते है तो ये से भी offers आपको निसान Magnet के उपर मिल सकते है हाला कि इसकार का sale थोड़ा सा कम हुआ है पिछले कुछ महीनों में इसी वज़े से company इसकार के उपर अलग-अलग offer दे रही है निसान Magnet की कीमत स्टार्ट होती है 5,97,000 रुपीज से और इसकार का टॉप model 10,79,000 रुपीज तक चाला जाता है तो यह एक शरुम प्राइज मैंने आपको बताईए शिक्स्त नंबर पर टाटा की हैरियर और सफारी आई है इन दोनों ही कारों के उपर आपको एक लाग रुपे तक का benefit मिल जाएगा और कुछ वेरेंस के उपर आपको यह offer लागू नहीं होगा जैसे कि अगर आपको डार्क एडिशन मॉडल लेना है सफारी का या फिर हैरियर का तो वहाँ पर यह offer आपको नहीं मिलेगा इसके अलावा जेट एडिशन के उपर भी आपको यह offer नहीं मिलेगा सिलेक्टेड वेरेंड के उपर आपको यह offer मिल सकता है और अगर किसी डीलर के पास 2022 का stock available है तो उस case में आपका डिशन ओफर और भी जदा बढ़ सकता है ताटा हैरियर की कीमत स्टार होती है 14,98,000 रुपीज से और ताटा हैरियर का टॉप मॉडल 22,59,000 रुपीज तक चला जाता है ताटा सफारी की कीमत 15,65,000 रुपीज से शुरू होती है और ताटा सफारी का टॉप मॉडल 24,00,000 रुपीज तक चला जाता है तो इन दोनों ही कारों की उपर आपके 1,00,000 रुपे तक पैसे बचने वाले हैं सेवन्त नंबर पर स्कोडा की कुशक आई है इसके अलवा फोक्स वोगन की ताइगुन आई है इन दोनों ही कारों की उपर 1,25,000 रुपीज तक का डिसकांट आफर चल रहा है आपके 1,25,000 रुपे बच जाएंगे अगर आप इस महीने स्कोडा की कुशक या फिर फोक्स वोगन ताइगुन को लेनी की सोच रहे हो तो इन दोनों ही कारों की उपर आपके अच्छेकर से पैसे बचने वाले है दोनों ही कारों को सेफटी में 55-star रेटिंग्स मिले हैं लेकिन फिर भी दोनों ही कारों का सेल इंपरूर नहीं हो रहा है पिछले कुछ महीनों से इन कारों का सेल थोड़ा सा नीचे ही जा रहा है इसके पीछे बहुत सरी रीजन से लेकिन फोक्स वोगन ताइगुन की कीमत स्टार्ट होती है 11,56,000 रुपीज से और इसका टॉप मॉडल 18,96,000 रुपीज तक चला जाता है और कुछकी कीमत 11,59,000 रुपीज से शुरू होती है बेस मॉडल की एक्षोन प्राइस और टॉप मॉडल 19,69,000 रुपीज तक चला जाता है इन दोनों में से आपको कौन सी कारा अच्छे लगती है कॉमेंट स्क्षन में जरूर बता देना 8 नंबर पर जीब की कमपास आई है जिसका सेल काफी कम होता है इंडिया में और जीब कमपास को अगर आपको लेना है तो अब इसका डीजल मॉडल पर्चेस कर सकते हैं मुकाबले इसी वज़े से जीब कमपास का डीजल मॉडल कम बिखता है इंडिया में जीब कमपास की कीमत स्टार्ट होती है 21,9,000 रूपीज से और टॉप मॉडल 31,29,000 रूपीज तक चला जाता है नाइन्थ नंबर पर सिट्रॉन की सीफाय आई है जो की इंडिया में फ्लॉप रही है इसकार के उपर ये कार कमपनी 2,00,000 रूपे तक का डिसकांट ओफर दे रही है डेलर अपने एंड से आपको अक्सेसरीज बे दे सकता है या फिर सिम्पली आपको और बेज़ादा डिसकांट ओफर दे सकता है हर मैने इसकार के 50, 60, 70 यूनिट बिंग जाता है यानि इसकार का सेल काफी कम होता है वसी वज़े से इसकार के उपर आपको काफी ज़धा डिसकांट आफर मिल जाएगा आप और बेज़धा डिसकांट आफर के लिए बोल सकते है इसकार के कीमत 37,00,000 रुपिस से स्टार्ट होती है और इसकार के अंदर आपको ठीक ठाक फीचर्स मिल जाएगे तेंथ नमबर पर जीप की मेरेडियन है जिसके उपर आपको सबसदा डिसकांट आफर मिलेगा जो कि है धाई लाग रुपए का आपके धाई लाग रुपए बचने वाले है अगर आपको जीप की मेरेडियन लेनी है भही इसकार का रोड प्रेजन्स नेक्स्ट लेवल है जब भी आप इसकार को रोड पर देखोगे तो ये सभी आफर्स आपको इन कारों के उपर मिलने वाले है लेकिन एक जीज़ आपको ध्यान में रखने पड़ेगी इन सभी आफर्स का फाइदा उठाने के लिए आपको डीलर के साथ बात करने पड़ेगी इसके अलावा आपको उनको कन्वीन्स करना पड़ेगा ज़दा आफर्स के लिए जो कारे इंडियन मकेट में काफी कम बिखती है उन कारों के उपर आपको काफी ज़दा डिसकांट आफर मिल सकता है जैसे कि जिप की मेरेडिन हो गई, कमपास हो गई, सिटरोन की सीतरी हो गई, निसान की मैगनेट हो गई इन कारों के उपर आपको अच्छा कासा डिसकांट आफर मिल सकता है लेकिन जो कारे इंडिया में काफी ज़दा बिखती है उनकारों के उपर car company काफी कम discount offer देती है इसके अलावा एक important tip मैं आपको बतना चाहूंगा बहुत सरे dealership ऐसे रहते हैं जो कि अपने पैसे बचाने के लिए यह offers नहीं देते हैं हलाकि यह offers company के तरफ से आ जाते हैं इसके अलावा dealer अपने end से और भी offer दे सकता हैं दिखा सकते हैं ताकि आपके maximum पैसे बच जाए वीडियो कैसे लगा comment section में ज़रूर बता दिना ऐसे interesting videos देखने के लिए चनल को subscribe करके बल notification को और ज़रूर कर लेना